दिली इस शहरा के बादे में थोड़ी बहुत जानकारी आज हम ले देंगे तो आज आपका जो बात है पार्ट नौ दिली भारत हमारा देश है दिली इसके राज़दानी है इस विशाल नगर में हम पुरानी और नहीं सब्धिताओं की जलगपा सकते हैं तो यहां क्या है? भारत आमारा गुष्ट है, दिली इसकी राजदानी है, दिली राजदानी भी है और दिली के राज़नी है इस विषाद नगर में विषाद याने बड़ा, बहुत बड़ा सक्तnity तो इस विषाद नगर में हम पुरानी पो नही सभ्यता हों की जलत पा सकते हैं नही सभ्यता, पुरानी सभ्यता, जलत यानी क्या चांथ है एकमश्ड कि इमारत बनाए हैं और नए तरिक्ति किया कि बनाए गए है, इसके बारे हम उना पर जान सकते हैं तो उसे पहले एक इशे में हम देखेंगे कि वह क्या है लाल किला तो लाल किला के बारे में हम देखेंगे यहां पर दिल्ले का लाल किला तो आज हम इस लाल किले के बारे में जानगारें देखेंगे आप सबको मालू है कि लाल किला पर हम कब बजारत हम देखते हैं? 15 अगस्त स्वतन पतार दिवस्त के इन्था महा पर बजारत देखते हैं दिले का लाल किला बहुत पसित है इसके दिवाने आम और दिवाने खास देख लिये लाएं यहां पर दो कि दिवाने आम, याने आम दर्टा, आम याने यह जन्ता, दिवाने आम, यहां पर जन्ता अपनी समस्याओं को लेकर राजा महराजाओं के पस आगेते, अपनी कुछ भी समस्या है, उसका हल निकालने के लिए राजा महराजाओं पस आगेते, और आम ना निकालकर चले दर्टे दिवाने खास यानि खास दर्वार यानि वस्न तो यहां पर राजा सिर्फ अपनी मंत्री मंदर के साथ विचार विमश करते हैं यहां पर देखो दिवाने आम यानि आम दर्वार जन्ता के साथ विचार विमश करते हैं धिवाने खास, खास दरवार, याने राजा अपनी मंध्री मंदत में साथ गुप्त विश्य नहीं उंके बाले में चर्चा करते हैं धिवाने आमने 60 सुझदर खंबे हैं हमभा याने कों पाज़ हैं 60 सुझदर खंबे हैं, जो यार गथर से बने हैं हम क्या दखने हैं, जब भी कोई इमालत जब हम बनाते हैं, तो हम उसे अपने तरीके से उसे रंग लगबाते पेट लएए लेकिन यहां पर चो लाज किलाओे। इतने सालों को फुराना किलाओे फिर भी वहाँ का रंग नहीं लिए। क्योंकि जिस बत्थर से मअ लाग गिला दना है इस बत्थर का रंग ही क्या है? लाग है हम जो घर बनाते हैं वह रंग लगवाथे said वह ब्हुत अ कीकर पढ़ जाता है और दुरक है फिर से हमें रंग भाना पढ़ता है देखिए यहां बर देखिया है, इतने सालों पुराना भी अगर लाग गिला, अहीं तर लाग गिला है, किनके यहां पर कोई रंग भी है, जो पत्थर से बनाया गिला है, उस पत्थर का रंग ही कौन सा है, लाग है दीवाने खास संग मर्मन से बना है, इसकी भीतरि दिवारों की नकाशी बहुत बढ़ दिया है, यहां दिवाने खास गमार है, इससे बनाया गिला है संग मर्मन, मार्बर वाइक मार्बर आपने देखा होगा तो सफेद रख में रगा रहता है तो यहां उस संवर्मर से बना है इसकी भीतरी भीतरी यानि क्या अंदर जो अंदर की नकाशी है नकाशी यानि चित्र का रही डिजाइन जो अंदर की जो नकाशी है अंदर से जो चित्र बनाया रहा है, वह बढ़िया है, हम क्या करते हैं, पेपर में या किसी किताब को हम डिजाइन करते हैं, चित्र बनाते हैं, यहाँ पर संगमर्न में पत्र है, उस पत्र के ऊबर नकाशी जहें, चित्र कारे बनाई रहा है, वह बहुत बढ़िया बढ़िय यहां पर मुगल बादशाहों के शान शोकत की याद का रहे हैं याद के जब भी हम वहां जाते हैं तो उट आजावों के वारणी बाध की वारणी में याद आजल कर हैं वह लोग भी बाधसाह के से ते किस वजह से उनोंने इहों बढ़ फाया हैं किसी चांट़ाली वहां पर देने लगते हैं की लिए बज़ेसे, थोड़ी जूप, हम क्या देखें है कुतुप मिनार, कुतुप मिनार यह लिए हैं, आसमान से बातें बैकरने वाली यह मिनार बहुत सुंदर है, आसमान से बातें करने वाली है। आप सोच रहे होंगे, आस्मान से कैसे बात कर सकते हैं, जमीन से, जमीन पर हमने कुतुद मिनार बनाया है, तो जमीन से आस्मान करना, कैसे बास कर करते हैं, आस्मान से बात करना, याने बहुत उंचाई पर रहना, यहां पर कैसे बताते हैं, कुतुद मिनार के से आस्मान से करने वाली यहाँ एक मिना हो सुन रहे है यहाँ 238 फूट उंची है कितने फूट उंची है 238 फूट 238 फूट उंची है तो दीनी शहर में हम किसे किसे देख रहे हैं लाल पिला लाल पिला के बारे में हमने देख लाल पिला से थोड़ी दूर आगे पडने पर हम इसे देखते हैं Jugend願 में जहां पर बहुत सारे लोग एक साह मापर नमा पाढ़ा करते हैं उससे थोड़ी दूर आने के बाद हम तहां देखते हैं कुतुब मिनार गुतुब मिनार इतनी ऊंची मिनार लेकि हम सोचते हैं कि शायद यह कुतुब मिनार आस्मान को छोल लेती तो दोनों गूसाथ बनेंगें, ऐसे हम समझ सकते हैं तो आज हमें हाँ पर लार्टीला, दुद्मिनार और जामा मज्जिर के बारे में हमने देखा है तो आज का जो अप्टल हकार आप के लिए है जब भी कोई पार्ट आप देखें पढ़ते हैं तो क्लास हतम देखे बार, आपको उस पार को दुबारा से फिर पढ़ाए करने चाहिए तब ही आप उसके बारे में चान सबने हैं सिर्फा एक बार सुन के रिखें एसाथिया आपको दुबारा से पढ़ना चाहिए तो आपका जो उप्रहब कार्णा है भारती राजधानी कौन सी है? पर्णा परशन है भारत की राजधाने कौन सी है? दूसरा है दिवाने आं किससे बना है? दूसरा परशन है दिवाने आं किससे बना है? दीसरा जामन मजीर कहां पर है? पर्णा परशन है भारत की राजधानी कौन सी है? दूसरा परशन है दिवाने आं किससे बना है? तीसरा जामन मजीर कहां पर है? आपको याज सी देखना है दिवाने आं अलग है दिवाने खास अलग है यहां पर मैंने दिवाने आम बताया है, तो इन प्रश्णों के उतर आप ख्याम से सुनकर लिखी गए, समझने आगे हैं? धन्यमा.